कि उठागे खिला सीधे बैट से या ला जवाब बल्यबाजी दस निया दिलकष्ट बल्यबाजी मज़ा के देखें जब सीधे बैट से खेलते हैं जो टाइमिंग है अद्गोत नजर आया मापे कंडिशन से दुपहर की एना बल्यबाजी के लिए बहुत बढ़िया देखिए ला जवाब टाइमिंग सिर्फ दिशा दिखलाई फॉलो थूरू खिच मेरी फोटो अब बिलकुल यह देखिए फोटो खिचवाई यह उसके बाद फॉलो थू यह देखिए खीचिये कंधों पे लेना होगा कि एक कैचिट का कॉल तो है लेकिन कैचिट करेगा कौन कौन पकड़ेगा यह कैच संपर कितना बढ़िया हुआ है इस सबसे बड़ा चक्का लगाता है कि क्या शॉट था यह जबर्दस्ट मिर्ची वाला शॉट पेपर के लिए कि बढ़िया शॉट खेला यह आज इनका दिन है पचास बन पोर्ट पे भी लग गए कि कॉन्फिदेंस उनका काफी उचा होगा इससे उन्हें पारी खेली ते ही तो कि अधर इस यहीं सोच होगी थी अगर शराफू और दस बारा ओर है तो बादा स्लोर बन सकता है और फुल टास और गेंड बाउंडरी के उस पार नाम है अलीशान शराफू उनासी पे एक पॉल को देख रहे थे और यह ताकत है बाहू बली यह है ताकत एक तो बावन पे फाच रसल दमसल यह चले रसल यह चले रसल इसी लिए इनका स्ट्राइक पे होना इस वकत अनिवार यह है अब तो इन्होंने थान लिए जब भी गेंस लॉट पे होगी वार करेंगे और बोल्ट हो या कोई भी गेंद बाज हो यह छोड़ने वाले नहीं है अपने अंदाज में तोड़ी मुश्किले है निकलेस पूरण यह गेंबाज है अगर ट्रेंड बोल्ट तो यहां देखिए रसल के थंडर बोल्ट एक के बाद एक हला बोल्ट बाजी कर रहे हैं कटिन शॉट है यहां पे छक्का लगाना बड़ा मुश्किल रहता है पर यह पावर है यह टाइम चार मीटर का वो छक्का लगा है वो दूरी देखिए आप और कितना असानी के साथ सर्दा के साथ उसका एक्जिक्यूशन किया है रसल यह यह भी चला ताटा बाई बाई चली कुकवरा की गेंग ने खुश होंगे क्योंकि यह जब स्लॉट में होती है तो बिलकुल लब गेंद बहार जाती है इनके बल्ले से क्या जबर्दस टाइमिंग यह जो छक्का है इसकी दूरी 99 मीटर खड़े खड़े एक बाद फिर बचे तो खेंदे बचे इस बल्ले बाद से देखिए लॉंगों के फीडर के अंदर आने से कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि इनका रडार बिल्कुल सेट है बल्ले बादी में कोई परिवरता नहीं कर रहे है काफी डीप प्रीज में चले प्रीज में चले के रसल फिर से वो लेंड डिलिवरी यह वह बैट फ्लो देखिए और बैट स्पीड देखिए गजब की और यह जो चक्का है 96 में मीटर का इंद को रख रहे हैं इस बाहर पिर से चेखिए रहन गेंड सीमा रिखा के बाहर जाके गिरिए इस प्रीयास करते कि पूटेक्शन थी एक बड़ा मश्मूर डायलोग था शोले का कि गबर के ताप से तुम्हें यह लीजिए कॉन्फिटेंस की बात कर रहे थे यह कड़क शॉट है और इनी की चर्चा हम कर रहे थे छे रन वाह बहुत बढ़ बढ़िया इस पॉर्मेंड में वाह कनेक्शन देखिए डीपी वर्ल्ड जो बिगेस सिक्स है उसमें राशी मिलेगी आपको अब यूस्टी डॉलर पंदरा सो जो सबसे बड़ा छका रहेगा मुकाबले में और कंटेंशन में आ गए हैं यह और यह कड़क शॉट है आप इस जगा गेंद बाजी करेंगे यह बक्षेंगे नहीं यह पर फिर इनके टांगों पर गेंद और छे रन लीजिए कैसे बचोगे टांग पकड़ोगे तो फिर वैसे ही माफी मांग लो छे रन वाव भई वह सीम का दूसरा छका हमने कहा था कि यह छक्या मारने वाली टीम है वो कहते ओहो एक बार फिर बैठक छे रन वाव भई वाव चकों की बोचार यहां पर माई एमिरेट्स की तरफ से इसरा ओवर सुनील नरायन आए और सुनील नरायन गए पाक से बाहर मैं तो हाँ जोडने वाला था कि शुकर है अब भी आप भी आए सुनील नरायन ये पहली बार हमने अवाज भी ऐसी थी कि पता चल गया गेंग कहां जाने वाली है आज तो परेरा जो है वो ही पकट में नहीं आ रहे हैं ये एक सोच थी कि अगर वो नाइट्राइडर्स का जो पाउर परे स्कोर था 57 पे एक विगेट उसके आसपास होते हैं तो मैच बनता और लीजे क्या इंप्रोवाइज किया है क्या बढ़िया शॉट क्या टाइमिंग इंतजार किया और बल्ले का चेहरा फोल दिया अन्दिव समय पे अल्ला बोल दिया वसीम ने शॉट चोटा गेंद पीछे हटे और खेल दिया थर्ड मैं की दरफ पेस इतनी की मिलेंगे पूरे 6 के 6 बहुत अच्छा शॉट था यह नजाकत थी शॉट में समय बूच से खेला गया यह शॉट जानते हैं कि यह फिल और इस बार गेंड जो है ओ लाजवाब मर्शन डिलांगा ने लेकिन गेंड बाउंटी के पाथ चली ही गई इसकी तरीफ करनी होगी पचास रन की पाटनर्शिप भी होगी और बहुत चल्दी हुई जरूर करनी होगी तांगों पे गेंड था वो यह और करना चाहते थे फ्लिक किया और वक्त बिल्कुल नहीं मिला था वहाँ पे डिलांग को को कि आपको अच्छ करें पीछे भागन पूरन का कैच यह देखिए असान सा कैच था यह तो उतना मुश्किल कैच नहीं था उपर मारा है कितना लंबा गया है यह समय बताएगा नहीं जी कोई पकड़ नी पाएगा छे रन पूरन वह उठोएं तो फिर टिम डेविड है महाँ पर आपको बार सिक्सर किंग देखिए लो फुल टॉस है यह असान रहता नहीं है 75 मीटर का चक्का वहाँ पर रसल थे देखिए